Hello everyone, welcome to Knowledge Gradient Academy. मैं हूं Sachin Yadav और आज हम डिस्कस करेंगे GATE 2014 का टू मार्क्स का प्रॉब्लम जो पूछा गया था हीट ट्रांसफ़र से। हीट ट्रांसफ़र में भी रेडिएशन वाले सेक्शन से। सो प्रॉब्लम क्या है? A solid sphere of radius R one is placed concentrically. Concentric means दोनों जो स्फीयर हैं उन दोनों का सेंटर सेम है, inside a hollow sphere of radius R two as shown in figure. तो दो स्फीयर हैं, दोनों का सेंटर मैच कर रहा है और दोनों की रेडियस दी हुई है, आर वन है ट्वेंटी, are to है थर्टी एम एम। तो पूछ रहा है view factor one two for radiation heat transfer. तो जो व्यू फैक्टर पूछ रहा है, देखो व्यू फैक्टर क्या होता है पहले ये देख लेते हैं। व्यू फैक्टर डिफाइन करता है यहाँ पे, जैसे इन्होंने एफ टू वन बोला है। एफ टू वन क्या है, जो पूछ रहा है कि जो टू से जो रेडिएशन एमिट हुई वो वन तक कितनी रेडिएशन पहुँचे। तो टू से हमारी इस डायरेक्शन में भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है, कुछ वन के पास जाएगी कुछ टू के पास जाएगी। तो वो पूछ रहा है कि कितना जा रही है। तो अगर हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन देखेंगे तो अगर इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या बोलती है, view factor is a fraction of radiation energy leaving surface. View factor क्या है, fraction of radiation energy leaving surface. जैसे एफ एम एन के लिए देखते हैं तो सरफेस एम पहले वाले टर्म से एनर्जी जा रही है और दूसरे वाले पे पहुंच रही है। तो जो leaving surface M that reaches to surface N, तो कितनी एनर्जी है, कितना फ्रैक्शन है उस एनर्जी का जो एम से जा रहा है और एन तक पहुंच रहा है, जो ये जीरो से वन के बीच में लाई करता है। तो देखो हमारे इस केस में क्या है, जो वन है वो स्फीयर है, तो इससे जो रेडिएशन एनर्जी एमिट होगी वो वन के पास नहीं जाएगी, तो हम क्या बोलेंगे, एफ वन वन क्या होगा, radiation energy leaving surface one that reaches to one. तो वन से जो जा रही है और वन के पास जो पहुंच रही है वो कितनी होगी, वो जीरो फ्रैक्शन पहुंचेगी। ये हमारा। और जो टू से आएगी वो टू से टू के पास भी पहुंचेगी, वन के पास भी पहुंचेगी। तो हमें वो वाला फ्रैक्शन बताना है जो टू से निकला वन के पास पहुंचा। देखो टोटल जो होता है वो वन होता है, जो व्यू फैक्टर, तो जो समेशन रूल है हमारा, समेशन रूल वो क्या बोलता है, if there are n number of surfaces involve in any radiation heat exchanging problem, अगर हमारे पास एन नंबर ऑफ सरफेस है जो रेडिएशन हीट एक्सचेंज में इन्वॉल्व हैं, तो the then F one one plus F one two plus F one three up to F one n equal to one. Means F one से वन के पास प्लस में व्यू फैक्टर ऑफ वन से टू के पास, वन से थ्री के पास, वन से एन के पास कितनी होगी, वन होगा। तो हमारे इस केस में कितने हैं, दो सरफेस हैं, तो F one one plus F one two इसके बराबर होगा वन से। ये समेशन रूल से आ गया। हमें पता है जो एफ वन वन है वो हमारा कितना है, जीरो है, तो हमारा जो एफ वन टू है वो कितना आ गया, वन। ये हम यहाँ से भी देख सकते हैं कि वन से जो रेडिएशन निकलेगी वो सारी की सारी टू के पास पहुँच रही है, तो इसलिए जो व्यू फैक्टिंग, व्यू फैक्टर है वो वन है। हम ये रूल टू के लिए लगा देंगे, F two one plus F two two is equal to one. हमें एफ टू वन निकालना है। एक और रूल होता है हमारा जिसको हम बोलते हैं reciprocity, reciprocation, reciprocity relation between shape factor. वो क्या बोलता है कि हमारे पास अगर एक प्लेट ये है, दूसरा प्लेट ये है, इसका एरिया ए वन है, इसका एरिया यहाँ से यहाँ गया तो ये हो गया एफ वन टू, यहाँ से ये आया तो एफ टू वन। तो इनके बीच में रिलेशन होगा। वो क्या रिलेशन होगा, A one into F one two is equal to A two into F two one.
तो जो हमारा स्फीयर है अंदर वाला, तो उसका एरिया हो जाएगा four pi R one square, जो बाहर वाला है उसका एरिया हो जाएगा eight two four pi R two square. तो अब हमारे पास क्या है, हमारे पास एफ वन टू है और हमें क्या निकालना है, एफ टू वन। तो हम रेसिप्रोकेटिव रिलेशन का यूज करेंगे। एफ टू वन किसके बराबर होगा, A one by A two into A one ये होगा, ए टू ये होगा, F one two. So F two one is equal to F one two into A one by A two. F one two हमने ऊपर कैलकुलेट किया था, कितना था, वन। तो यहाँ पे आ जाएगा वन इंटू में ए वन किसके बराबर है, four pi R one square, A two किसके बराबर है, four pi R two square, four pi cancel हो जाएगा, तो एफ टू वन किसके बराबर आ जाएगा, R one by R two का होल स्क्वायर। इन्होंने आर वन दिया हुआ है ट्वेंटी और आर टू दिया हुआ है थर्टी, तो यहाँ पे पुट कर देंगे ट्वेंटी बाई थर्टी का स्क्वायर। तो इसको क्या बोल सकते हैं, टू बाई थ्री और स्क्वायर करेंगे तो फोर बाई नाइन। सो हमारा एफ टू वन किसके बराबर हो जाएगा, फोर बाई नाइन। और फोर बाई नाइन का मीनिंग क्या है, तो correct answer is B. Four by nine का मीनिंग क्या है, अगर टोटल नाइन यूनिट रेडिएशन यहाँ से एमिट हो रही है तो जो फोर यूनिट है वो इस सरफेस के ऊपर जाएगी, बाकी जो बची हुई फाइव यूनिट है वो इसी सरफेस पे, सरफेस टू के ऊपर एब्जॉर्ब हो जाएगी, वन के ऊपर फोर यूनिट जा रही है। Thank you guys, thanks for watching this, hope you like the video. Please channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.